हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले आपको कुछ जो विनर्स के नाम है ना वो दिखाई दे रहे होंगे। अगर आप अपना नाम यहां पर देखना चाहते हो तो आपको क्वेश्चन ऑफ the day का आंसर करना है सही सही। तो चलिए बढ़ते हैं आज की क्लास की ओर। सबसे पहला क्लास आपके सामने ये रही, आई मीन पहला question, what is the proposed financial layout for the PM Gati Shakti master plan. तो देखिए फाइनेंशियल आउटले आपको बताना है किसके लिए, पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान के लिए। तो देखिए इस गति शक्ति प्लान में ना टोटल जो मिनिस्ट्री हैं, 16 मिनिस्ट्री हैं, इन्हें इंटरकनेक्ट किया जाएगा। और इससे क्या होगा ना कि जो टाइम लगता था किसी वर्क को करने में, किसी फाइल को अप्रूव होने में, वो उसे जो है डिक्रीज़ किया जाएगा। तो इसके लिए टोटल 100 लाख करोड़ रुपए जो है खर्च करेगी मोदी गवर्नमेंट। तो D is the right answer. आप यहाँ से कुछ इमेजेस भी देख सकते हो। 16 मिनिस्ट्रीज़ को जो है ना सैटेलाइट इमेजेस के थ्रू वगैरह जो है मैपिंग की जाएगी और जो डिले होता था उसे कम करने के लिए इस प्लान को लाया गया है। तो ये अच्छी प्लान है, मोदी जी ने ये अच्छा काम किया है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। The multi dimensional poverty index MPI reports its is released by which organisation. तो देखिए आपको बस ये बताना है, मल्टी जो गरीब लोग हैं उसके लिए जो है इंडेक्स निकालने वाली कौन सी संस्था है, आपको इसका नाम बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा यूएनडीपी। यूएनडीपी ने इसका क्या किया है, आंसर ये जो है जारी करते हैं आंकड़े गरीबों के लिए कि कहाँ पे कितने गरीब हैं। तो ये आंसर आपका क्या हो जाएगा, एक के साथ आपको जाना था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, उससे पहले यहाँ से आप इमेजेस भी देख सकते हो। और कोविड के वजह से जो है चीज़ें और ख़राब हुई है, लोग और गरीब हो गए हैं, जो गरीब थे और गरीब हो गए थे। तो ये बातें इस रिपोर्ट में सामने आई थी। आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए आपको बस ये बताना है, नोबेल प्राइज़ 2021 के लिए इकोनॉमिक साइंस में किसने जीता है, डेविड कार्ड, जेसुआ डी या इम्बेंस या सभी। तो देखिए अगर आपने नोट्स परचेज किया होगा ना, आपको पता होगा कि इनमें से सभी लोगों ने क्या किया है, नोबेल प्राइज़ को जीता हुआ है। मैंने नोट्स में जो है नोबेल प्राइज़ को भी इंक्लूड करके सारी बातें क्लियर करके बता दी है। नोबेल हो, ऑस्कर हो, फुटबॉल के इवेंट्स हो, बैडमिंटन के इवेंट हो, तो सब कुछ उसमें इंक्लूड करा दिया है। अगर आप नोट्स परचेज करना चाहते हो और आखिरी दिनों में अगर आपके पास कुछ भी तैयारी नहीं है करने के लिए, तो I recommend you notes आपको ज़रूर खरीद लेना चाहिए। अगर आपकी तैयारी है पहले से, आपने नोट्स परचेज, आप जो है नोट्स जो है आपसे खुद से बन गया है, आपको नोट्स लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो 499 का एक छोटा सा ट्रांजैक्शन करके आप मुझसे नोट्स परचेज कर सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me @iMithunSingh। और 100 रुपये में आप जो है प्रीवियस ईयर पेपर भी ले सकते हो ARMY PUBLIC SCHOOL का। तो ये बातें हैं, तैयारी के लिए बहुत कम समय बचे हैं, डेडिकेट होकर तैयारी में लग जाइए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और यहाँ से आप इमेजेस भी देख सकते हो इनके, जिन्होंने जो है नोबेल प्राइज जो है इकोनॉमिक्स में जीता हुआ है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, आपको बस ये बताना है फ्लोर फेस्टिवल बात कुंभा जो है कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है, किस स्टेट में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा Telangana. D is the right answer. आपसे बस एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ लूंगा मैं, तेलंगाना के अभी के चीफ मिनिस्टर कौन है, कमेंट करके आप नीचे में बता दीजिए। आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, और यहाँ से आप उनके लोगों को देख सकते हो। लोगो वो होता है जहाँ पे कंपनी के बारे में बताया जाता है। आगे देखिए वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, national award winner Nedumudi Venu passes away at thirty seventy three due to the liver related. देखिए इनको जो है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और इनका नाम नेदामाई वेनु है और 73 इयर्स के ये थे जिनको जो है दिक्कत आई और वो एक्सपायर कर गए। ये क्या थे, एक्टर थे, ऑथर थे, इकोनॉमिस्ट थे या क्या थे? तो देखिए यहाँ से आप इनकी इमेज देख सकते हो और ये एक्टर थे। जी हाँ, एक्टर थे, बहुत ही वर्सेटाइल एक्टर थे। खैर वो हमारे बीच अब नहीं रहे, भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, who has been appointed as the first chairman of the newly set up Indian Space Association. देखिए इसके लिए किसे जो है नया प्रेसिडेंट चुना गया है, न्यू अपॉइंटमेंट की गई है। तो यहाँ पे देखिए पहला है राजेश टोपे, फिर है राहुल वत्स, फिर है जयंत पाटिल, ए के भट्ट। तो राइट आंसर आप यहाँ से देख पाओगे, यहाँ से देखिए आप यहाँ पे देखोगे पीएम मोदी ने जो है लॉन्च करी है क्या आईएसपीए, इसके द्वारा जो है ना हम लोगों की बहुत सारी एम्बिशन है और इसे आगे बढ़ाने के लिए जो है आत्मनिर्भर होने के लिए हम लोग जो है किसी और कंट्री पे डिपेंडेंट नहीं रहेंगे। इसके लिए इंडिया ने क्या किया है, आप यहाँ से नाम उनका देख सकते हो, मिस्टर जयंत पाटिल को जो है इलेक्ट किया है और वो यहाँ पे प्रेसिडेंट हो जाएंगे। यानी कि हमारा राइट आंसर क्या होगा, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, वर्ल्ड आर्थराइटिस डे जो है ऑब्जर्व किया जाता है, गठिया दिवस कब है, 10 अक्टूबर, 11 अक्टूबर, 12 अक्टूबर या 13 अक्टूबर को। तो यहाँ पे राइट आंसर आप देख सकते हो, वर्ल्ड जो आर्थराइटिक डेज है वो 12 अक्टूबर को ऑब्जर्व किया जाता है। पेन पेपर पे आप इसे नोट कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। देखिए आउटले जो जीडीपी की रेट है वो फिक्की ने जारी की है इंडिया की ग्रोथ रेट 2021 और 2022 के लिए वो कितनी थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 9.1%। तो अच्छी ग्रोथ तो है, लेकिन हम लोग 10-11% जाने वाले थे, बट कोविड की वजह से चीज़ें मैस हो गई है। आगे बढ़ेंगे और यहाँ से आप देख सकते हो इंडिया की जीडीपी के बारे में भी इन्होंने बता रखा है 9.1, यहाँ पे आप हेडलाइन भी देख सकते हो। और एक अच्छी बात यहाँ पे एक अच्छी वर्ड लिखी हुई है, मैं आपको बता दूं, स्टेटस को। देखिए इसका मतलब क्या होता है, स्टेटस को का मतलब होता है कि जो जहां है वहां पे बना रहे, ये याद रखिएगा। ये वॉर वगैरह या बॉर्डर में यूज़ की जाती है कि जब कोई कंट्री, दो कंट्री आपस में लड़ रही है तो तीसरी कंट्री या फिर वर्ल्ड जो है उसमें आके इन्वॉल्व होता है और लोगों को समझाता है कि देखिए आपको आपस में लड़ाई नहीं करनी है, तो आप जहाँ पे हैं वहीं पे रुक जाइए, इसे बोलते हैं स्टेटस को। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। और, देखिए 2021 में जो फोर्थ सत्यजीत रे अवार्ड है वो किसने जीता है? जयप्रकाश रेड्डी, बेजवाड़ा गोपाल या नन ऑफ these या पेरुचरी वेंकट रमन राव। तो देखिए यहाँ पे जो राइट आंसर है आपको दिखेगा तेलुगु एक्टर जो है बी गोपाल, इनको सेलेक्ट किया गया है। तो बी गोपाल आपको कहाँ पे दिखेंगे? ऑप्शन नंबर सी में, तो सी के साथ आपको जाना है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, which state has recently got GI tag. देखिए जीआई टैग यानी कि ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी होता है, और कन्याकुमारी क्लॉव यानी कि लौंग के लिए जो है किसे हाल में ही जीआई टैग मिला हुआ है? केरला, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका या तमिलनाडु। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा आप यहाँ से देख सकते हो, तमिलनाडु ने लौंग के लिए, क्लॉव इसे बोला जाता है, इसके लिए जो है इसे जीआई टैग मिला हुआ है और दो और प्रोडक्ट के लिए इसे मिला हुआ है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, the state election commission of which state is set to conduct India's first dry run for voting through smartphone. तो किस राज्य में जो है ये किया जाएगा, स्मार्टफोन के द्वारा जो है वोट किया जाएगा, ड्राई रन यानी कि ये ट्रायल में है। तो देखिए आंध्रा, तेलंगाना, कर्नाटका या केरला। तो इसका जो राइट आंसर होगा आप यहाँ से देख सकते हैं, mobile based e voting system to be tested by Telangana. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तेलंगाना। देखिए तेलंगाना से बहुत सारे क्वेश्चन हैं, सीएम का नाम आप मैंने पूछा था, प्लीज़ कमेंट करके और इसका कैपिटल का नाम आप बता दें। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन के साथ ही ये खत्म होने वाला है। The quick points of the day आ चुका है। Who has been selected for the Ramanna memorial literary award recently. तो देखिए Benjamin is the right answer. Which country will host the Olympic Games 2036? India. याद रखिएगा ओलंपिक गेम्स जो है हम लोग भी होस्ट करने वाले हैं 2036 में। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ पेन पेपर पे इसे नोट कर लीजिए, एग्जाम में शायद ये आ ही जाए। Recently who has created a Guinness World Record by singing a song in 120 language? Suchita Satish is the right answer. Suchita Satish ने जो है 120 लैंग्वेज में एक ही गाने को गाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। अब कमेंट बॉक्स में आपसे एक प्रश्न पूछूंगा जो कि मैंने नोट्स में ऑलरेडी करा रखा है, आपको बस ये बताना है, मैंने एक्चुअली कल भी बोला था बट शायद किसी ने आंसर नहीं करा। आपको इंडिया के जो नेबरिंग कंट्री है ना, टोटल इंडिया जो कितने कंट्री के साथ बॉर्डर शेयर करता है ये आपको बताना है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, हर कंट्री के साथ जो लाइन है, जो लाइन दोनों कंट्री को डिवाइड करती है, उस लाइन का आपको नाम भी बता देना है। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing. Thanks for watching this video.